धमपग चित्वग गाथा नमबर 39 इसकी जो कता है वो 38 वाली है जो चित्थ वाली कता है सेम वही है चुकि भगवान एक तरफ जो बात कहते हैं फिर दूसरी तरफ दूसरे सेंटेस में जो गाथा कहते हैं यह वो गाथा उसका दूसरा हिसा है इस प्रिकार है अन माने नहीं और वस माने होता है बरसा जिसके चित्थ में नहीं है चित्थ में नहीं है का मतलब है कि जिसके मन के अंदर बारिस नहीं है का मतलब यहाँ है जिसके मन में राग नहीं है यानि राग की बारिस नहीं है जिसको कोई राग नहीं है कोई क्रेविंग नहीं है ऐसा जो मन है उसके लिए यहाँ अनवसुत चित्तस से बोला गया है अननवाहत चेत्सो अननवाहत चेत्सो अनन माने होता है मुक्त वा माने या और हित माने जो होता है हत माने जो होता है वो होता है नुकसान यानि कि दोस यानि कि जिसमें दोस भी नहीं है ऐसा चेत्सो, चेत्सो का मतलब है ऐसा चेत्ना वाला, ऐसा चेत्ना वाला चेत्सो, जिसके अंदर कोई दुएस्वी नहीं है, अनन वाहत चेत्सो, तुईये पाप वहीनस से, जो पुन्य से पाप से वहीन है, यानि जिसमें पुन्य भी नहीं है, पाप भी नहीं है, उससे द नत्ति जागरतो भयंग नत्ति माने नहीं जागरतो माने जो ऐसा जागा हुआ है उसको भै नहीं है भै नहीं होता यानि कि ऐसा व्यक्ति जिसके अंदर ना कुछ चाहिए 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 कुछ चाहिए ऐसी कोई इक्षा है ना किसी का कोई नुक्सान करना है किसी क उसको मानना काटना है, किसी का दुएस है, ना ऐसी को इक्षा है, जो पाप से और पुर्णे से दूर हो चुका है, विहीन हो चुका है, यानि कि ऐसा व्यक्ति जो ना पाप की इक्षा है और ना ही पुर्णे की इक्षा है, ऐसा व्यक्ति जो पूरी तरसे फ्री हो चुका है, मुक्त हो चुका है ऐसा जागा हुए विक्ति को दुनिया में कोई भे नहीं है वो निबान पद को प्राप्त कर चुका है वो मुक्त हो चुका है वो मुक्त तवस्था है उसको मुक्ष बोलते हैं जो बुद्ध ने सिखाया तथागत ने सिखाया ये चित्वक की गाथा नंबर 38 है इसकी कथा ठीक वही है जो 37 की है गाथा नंबर 39 है और इसकी जो कथा है वो 38 वाली है धन्यवाद ताम शरनं गचा में संखन शरनं गचा में ताम शरन गच्छा में धाम शरन गच्छा में